दोस्तों, अगर आप कीबोर्ड पे कंट्रोल बटन होल्ड करके mouse का लेफ्ट बटन दबाते हो तो क्या होने वाला है, या फिर कीबोर्ड पे आप alt बटन होल्ड करके mouse का लेफ्ट क्लिक दबाते हो तो क्या होता है, ये अगर आपको जानना है तो आज की वीडियो आपके लिए। जी हाँ, मैं लेके आया हूँ mouse के अमेजिंग कॉम्बिनेशन कीबोर्ड के साथ, और उससे क्या-क्या होता है और कौन-कौन से शॉर्टकट्स बनते हैं, ये अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो तो ये वीडियो एंड तक देखिए। मैं सतीश कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin.
तो देखिए यहाँ पे वर्ड डॉक्यूमेंट में मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर मुझे इस पैराग्राफ में से, ये पैराग्राफ जो दिखाई दे रहा है मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, इस पैराग्राफ में से अगर ये वाला सेंटेंस मुझे सिलेक्ट करना है तो मैं इसे ड्रैग करके तो सिलेक्ट कर सकता हूँ, लेकिन मैं सिंपली कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ तो कंट्रोल बटन प्रेस करके मैं अगर उसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो वो सेंटेंस सिलेक्ट हो रहा है। यही नहीं, अगर मैं इस सेंटेंस पर कंट्रोल बटन प्रेस करके क्लिक करता हूँ तो ये सेकेंड वाला सेंटेंस, जहाँ से सेंटेंस स्टार्ट है जहाँ पर एंड हो रहा है वहाँ तक वो सिलेक्ट होने वाला है। तो ये कंट्रोल का पहला सीक्रेट कॉम्बिनेशन मैंने बताया। तो चलिए मैं आगे बताता हूँ। अगर कोई भी वर्ड पे आप डबल क्लिक करते हो तो वो वर्ड सिलेक्ट होता है, लेकिन अगर आप पूरे इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करना चाहते हो तो तीन बार क्लिक कीजिए। जी हाँ, mouse का तीन बार अगर आप क्लिक करते हैं, लेफ्ट बटन क्लिक, मतलब आपको लेफ्ट बटन ही क्लिक करना है आपको, तो ये पूरा पैराग्राफ सिलेक्ट होता है। तो ये तो आपको पता रहेगा। लेकिन अगर alt के साथ आप पैराग्राफ को सिलेक्ट करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, alt के साथ सिलेक्ट करते हो तो इस तरह से आप ये सिलेक्शन कर सकते हैं, क्योंकि जनरली अगर alt छोड़ के आप सिलेक्ट करते हो तो ये ऐसा, ये पूरा लाइन मतलब पूरा पैराग्राफ इस तरह से सिलेक्ट होते जाता है। आपको दिखाई दे रहा है एक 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 सेंटेंस से सिलेक्ट होकर नीचे ऐसा, मतलब पूरा लाइन सिलेक्ट होता है। लेकिन अगर alt के साथ यहाँ पे मैं कर्सर रख रहा हूँ और alt बटन प्रेस कर रहा हूँ कीबोर्ड पे और उसके साथ ड्रैग कर रहा हूँ तो ये सिलेक्शन आपको दिखाई दे रहा है, हाफ पैराग्राफ आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो alt के साथ क्या कॉम्बिनेशन है ये मैंने बताया, कंट्रोल के साथ क्लिक करने के बाद क्या कॉम्बिनेशन है ये भी आपको समझ में आया होगा। लेकिन इतना ही नहीं दोस्तों, तो अगर आप चाहते हैं इस सेंटेंस को, जैसे मैंने इस सेंटेंस को कंट्रोल बटन प्रेस करके सिलेक्ट किया है, मैं चाहता हूं यहाँ से कट हो जाए और नीचे आ जाए, तो मैं कंट्रोल एक्स और कंट्रोल वी करता हूं। ये तो shortcut keys है कीबोर्ड की, लेकिन mouse के साथ कैसे होगा, इसे सिलेक्ट किया है मैंने कंट्रोल के साथ। अब सिंपली मैं mouse नीचे लेके आ रहा हूँ और जहाँ पे भी मुझे पेस्ट करना है, सपोज मैं नीचे करता हूँ, यहाँ पे नीचे लेके आता हूँ mouse टेबल के नीचे, और जहाँ पे भी मुझे पेस्ट करना है यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा तो ऊपर का जो सेंटेंस है आप देख सकते हैं यहाँ से वो कट होके नीचे यहाँ पे पेस्ट हो चुका है। ये नहीं, मैं अंडू करके दिखाता हूँ आपको दोबारा। चाहिए तो ये पैराग्राफ देख लीजिए, ये पैराग्राफ पूरा मैं तीन बार क्लिक कर रहा हूँ, ये पैराग्राफ सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद मैंने कंट्रोल बटन प्रेस किया और राइट क्लिक बटन प्रेस करना है। जी हाँ, कंट्रोल और राइट क्लिक का कॉम्बिनेशन क्या दे रहा है, वहाँ से वो कट हो रहा है, डायरेक्टली यहाँ पे पेस्ट हो रहा है। मतलब आपको यहाँ पे सिंपली ये पैराग्राफ डायरेक्टली मूव हो रहा है, तो आपको यहाँ पे कट पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये कॉम्बिनेशन अगर आप जानते हो दोस्तों तो। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसे कॉपी पेस्ट करें तो आपको करना क्या है, तो चलिए इस पैराग्राफ को पहले सेलेक्ट करते हैं। पैराग्राफ सेलेक्ट करने के लिए तीन बार क्लिक कीजिए, पैराग्राफ सेलेक्ट, दैट्स सिंपल. उसके बाद आपको क्या करना है, कंट्रोल बटन प्रेस करना है और इस पैराग्राफ को यहाँ पे ड्रैग करके रख देना है इस तरह से। सिंपली आपको दिखाई दे रहा है क्या हो रहा है, कॉपी हो रहा है। ये कट कैसे होता है, ड्रैग कैसे करना है, लेकिन लेफ्ट क्लिक से करना है। पहले जब मूव कर रहा था तभी मैंने राइट क्लिक किया था। जैसे आपको फिर से मैं बता देता हूँ, ये पैराग्राफ जो है मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये मुझे मूव करना है, नीचे रखना है डायरेक्टली बॉटम में, तो मैं इसे क्या करूंगा, इसे सिलेक्ट करूंगा, उसके बाद कंट्रोल बटन प्रेस करके यहाँ पे mouse ला के राइट क्लिक करूंगा, नीचे रख के mouse क्लिक राइट क्लिक, तो इस तरह से ये कट हो गया है, ऊपर से ये पैराग्राफ नीचे आ गया। लेकिन इसका कॉपी ऊपर भी चाहिए तो हमें करना क्या होगा, इसे सिलेक्ट करना होगा और mouse का लेफ्ट बटन मतलब प्रेस करना है, साथ में कंट्रोल भी प्रेस करना है और ऊपर लाके रख देना है, जहाँ पे भी चाहिए उसका कॉपी आ जाएगा। देखो नीचे भी है ऊपर भी कॉपी। तो ये कंट्रोल के कॉम्बिनेशन काफ़ी अमेजिंग है, शायद आप नहीं जानते होंगे इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया दोस्तों। साथ ही में मैं आपको बताऊं कि कोई भी वर्ड को अगर आप सिलेक्ट करते हो और अगर आप यहाँ पे राइट क्लिक करके ड्रैग करते हो, जहाँ पे भी मुझे रखना है उसे राइट क्लिक करके ड्रैग करते हो, तो यहाँ पे आपको इस तरह से ऑप्शन मिलते हैं। इस ऑप्शंस में होता क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है मूव कॉपी लिंक here, मतलब आप यहाँ पे लिंक कर सकते हो, उसको मूव कर सकते हो और कॉपी और कैंसिल भी कर सकते हैं इस आए हुए डायलॉग बॉक्स को। तो फिलहाल मैं मूव करता हूँ तो मूव मतलब मुझे यहाँ पे कट कॉपी पेस्ट फिर से करने की ज़रूरत है ही नहीं है। तो ये एक कॉम्बिनेशन याद रखना है। करना क्या है, आपको बस सिंपली इस वर्ड को सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करके ड्रैग करना है, राइट क्लिक करके ड्रैग, यहाँ पे कोई कंट्रोल वगैरह नहीं प्रेस करना है आपको, राइट क्लिक करके ड्रैग करना है। राइट क्लिक से ड्रैग भी होता है, ये भी आपको अभी पता चला होगा, शायद आपने इसे यूज़ नहीं किया होगा इसलिए मैंने आपके साथ ये शेयर किया है दोस्तों। तो चलिए मैंने कंट्रोल बताया, alt बताया, अभी शिफ्ट से भी देखिए क्या होता है। शिफ्ट के कॉम्बिनेशन के साथ mouse कैसा होगा। अगर आपका कर्सर स्टार्टिंग में है और आप शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पे क्लिक करते हैं इस पैराग्राफ के एंडिंग में, तो आपको दिखाई दे रहा है ये दोनों पैराग्राफ एक साथ सिलेक्ट होंगे। तो आपको जो पैराग्राफ एक साथ सिलेक्ट करने, बस शिफ्ट होल्ड डाउन करना है, उस पैराग्राफ के एंडिंग में जाके क्लिक करना है। लेकिन कर्सर रखना कहाँ पे, स्टार्टिंग में रख देना है। कर्सर यहाँ पे स्टार्टिंग में रखिए, फिर एंडिंग में कर्सर लाइए, इस तरह से क्लिक कीजिए, शिफ्ट बटन प्रेस करके, ये भी यहाँ पे कॉम्बिनेशन आपको समझ में आएगा दोस्तों। अब आगे स्क्रॉल बार की बारी। अभी स्क्रॉल बार में मैंने बोला आपको कि आप अप एंड डाउन स्क्रॉल करते हैं, बस अप एंड डाउन स्क्रॉल करते हैं, ये आपको पता है। लेकिन आप स्क्रॉल बार अगर होल्ड करते हो और स्क्रॉल करते हो तो आपको पता है इस तरह से स्क्रॉल होने वाला है। यहाँ पे आप स्क्रॉल बार की स्पीड, मतलब मैंने mouse ड्रैग नहीं किया, बस स्क्रॉल बार प्रेस करके एक ही बार mouse ड्रैग किया और ऊपर की तरफ ड्रैग किया और mouse अपनी जगह पे स्टॉप है अभी भी, बस स्क्रॉल बार प्रेस है तो ये ऑटोमेटिकली स्लोली स्क्रॉलर है दोस्तों। तो ये एक याद रखना है कि स्क्रॉल बार के थ्रू आप इस तरह से भी स्क्रॉल कर सकते हैं। अगर स्क्रॉल बार बटन प्रेस करके mouse एक बार थोड़ा सा नीचे ड्रैग करने के बाद छोड़ दो, फिर ऑटोमेटिकली वो स्क्रॉल होते जाएगा। स्क्रॉल बार का इसके अलावा और भी यूज़ है, जैसे आप एक ब्राउज़र में जाते हो और यहाँ पे एक नया टैब आपने ओपन किया है, आप चाहते हो कि ये टैब क्लोज कर दे, तो बस स्क्रॉल बार से इसके ऊपर क्लिक कर दे, दैट्स इट, वो टैब क्लोज हो जाएगा। जी हाँ, स्क्रॉल बार से उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो टैब क्लोज होगा। साथ ही में अगर आपने कुछ सर्च किया और उसकी लिंक आप बैकग्राउंड में, मतलब यहाँ पे बैक टैब में ओपन करना चाहते हो और एक नए टैब में, तो आपको क्या करना है, सिंपली इस लिंक के ऊपर स्क्रॉल बार से क्लिक करना है। जी हाँ, स्क्रॉल बार से क्लिक करेंगे तो ये नए टैब में ओपन होगा। अगर आप mouse के लेफ्ट बटन से क्लिक करते हो तो ये सेम टैब में ओपन होता है, लेकिन स्क्रॉल बार से क्लिक करने से ये नए टैब में ओपन हो जाता है इस तरह से। तो ये स्क्रॉल बार का भी एक यूनिक यूज आप कर सकते हैं, शायद ये आपने नया सीखा होगा दोस्तों।
ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और साथ ही में मेरी टीचिंग स्टाइल आपको पसंद है तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे मेरी वेबसाइट दी है जिस पे मेरे कोर्सेस अवेलेबल है, प्रीमियम कोर्सेज जो कि घर बैठे बैठे आप कंप्यूटर मास्टर बन सकते हैं और Certificate भी ले सकते हैं। आईएसओ सर्टिफाइड कोर्सेज अवेलेबल है मेरे वेबसाइट के ऊपर, बहुत ही कम फीस में अवेलेबल है। अगर आप घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज सीखना चाहते हैं तो एक बार वेबसाइट को ज़रूर चेक कीजिए। फिलहाल तो हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं।
तो नॉर्मली वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर अगर आप स्क्रॉल करते हो तो अप एंड डाउन स्क्रॉल कर सकते हैं, ये तो आपको जनरली पता है। लेकिन अब अगर आप कंट्रोल बटन प्रेस करके स्क्रॉल करते हो कोई भी ब्राउजर में या फिर वर्ड डॉक्यूमेंट में, एक्सेल में, तो ये जूम इन और जूम आउट होता है। शायद आपको ये पता रहेगा, कंट्रोल के साथ स्क्रॉल बार का ये कॉम्बिनेशन है और बहुत सारे लोग इसे यूज़ भी करते हैं। और मेरे जो एक्सेल के व्यूअर्स है, हमेशा मेरे एक्सेल की वीडियो देखते हैं तो उनको ये पहले से पता रहेगा, क्योंकि मैंने एक्सेल में बहुत बार एक्सप्लेन किया है कि कंट्रोल के साथ आप स्क्रॉल अप एंड डाउन करेंगे तो होता क्या है, zoom in and zoom out, that's it, very simple. तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि अगर ये जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की विंडो है इसे आपको छोटा करना है स्क्रीन को, तो यहाँ पे डबल क्लिक कीजिए, टाइटल बार पे ये छोटा हो जाता है। और साथ में आप देख सकते हैं पीछे बहुत सारे एप्लीकेशन ओपन है, तो मैं चाहता हूँ सभी पीछे के एप्लीकेशन मिनिमाइज हो जाए, तो मैं इस टाइटल बार को क्लिक करूँगा और इसके ऊपर इस टाइटल बार पे ध्यान दीजिए, टाइटल बार पे क्लिक करके mouse शेक करूँगा इस तरह से, तो पीछे के ऑप्शन मिनिमाइज हो जाएंगे। तो यहाँ पे फिर से मैं शेक करूँगा तो ये मैक्सिमाइज हो जाएंगे। आप काफ़ी कमाल की चीज़ है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं दोबारा दिखाता हूँ आपको, टाइटल बार पे मैंने क्लिक किया है और क्लिक करने के बाद मैं शेक कर रहा हूँ इस तरह से, क्लिक एंड ड्रैग, मतलब mouse क्लिक पकड़ के रखा है मैंने और शेक कर रहा हूँ, तो यहाँ पे पीछे के एप्लीकेशन सारे मिनिमाइज हो रहे हैं। फिर से शेक कीजिए, ये मैक्सिमाइज हो जाएंगे। ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है और इस बात पे एक लाइक ज़रूर चाहूँगा मैं, आपको नई चीज़ सीखने मिली है तो एक लाइक तो कीजिए मेरे वीडियो को दोस्तों यार। तो अब बारी आती है कुछ mouse की सेटिंग्स की। जी हाँ, mouse की सेटिंग्स भी आप जान लीजिए, इसके साथ साथ mouse की कुछ सेटिंग्स भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि mouse की सेटिंग करनी कहाँ पे, मैं आपको दिखा देता हूँ। कंट्रोल पैनल में आपको जाना है, स्टार्ट के अंदर कंट्रोल पैनल के अंदर यहाँ पे आपको पता है कंट्रोल पैनल के अंदर एक mouse इस तरह से आ जाता है, mouse की सेटिंग्स यहाँ पे रहती है। mouse के सेटिंग्स में होता है यहाँ पे इंपॉर्टेंट ऑप्शन जो पॉइंटर ऑप्शंस में है, बाकी सेटिंग्स तो जनरली सब लोग जानते हैं, लेकिन ये सेटिंग्स को अब तक आपने यूज़ नहीं किया होगा। जैसे कि automatically move pointer to the default button in the dialog box. ये क्या करता है, मैं अगर आपको बताऊं इससे क्या होता है, मैं अप्लाई कर देता हूं, ओके कर देता हूं, आपको तुरंत समझ में आएगा ऑटोमेटिकली mouse पॉइंटर मूव कैसे हो रहा है। जैसे कि मैं यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर रहा हूँ, मेरा mouse पॉइंटर कहाँ पे, रन पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे mouse पॉइंटर, जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ अभी mouse पॉइंटर कहाँ पे, ओके पे आ चुका है। मतलब क्या हो चुका है, यहाँ पे इस सेटिंग में ज़रा जानिए क्या है, मैं आपको फिर से दोबारा दिखा देता हूँ। इसमें क्या बोला है, automatically move the pointer to the default in the dialog box. Default जो बटन रहेगा उसके ऊपर, जैसे ओके पे एक्शन रहेगा तो ओके पे ऊपर mouse पॉइंटर ऑटोमेटिकली चला जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे सपोज एग्जांपल मैं देता हूँ, mouse यहाँ पे मेरा क्लिक कर रहा हूँ तो ऑटोमेटिकली mouse कहाँ पे चला जा रहा है, ओके पे चला जा रहा है। दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको, यहाँ से ही आपको समझ में आया होगा ये mouse पॉइंटर ऑटोमेटिकली जंप कैसे हो रहा है। तो ये भी एक सेटिंग्स है mouse पॉइंटर के अंदर। और mouse पॉइंटर ढूंढने के लिए पॉइंटर ऑप्शंस के अंदर आपको यहाँ पे मिलता है एक show location of pointer when I press control key. जब मैं कंट्रोल की प्रेस करूंगा तो अप्लाई कीजिए, ओके कीजिए। अब देखिए mouse पॉइंटर आपका कहाँ पे है, सपोज कहीं कहीं पे भी रखा है मैंने, तो मैं कंट्रोल बटन प्रेस करता हूँ कीबोर्ड पे, तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है mouse पॉइंटर कंट्रोल बटन कहाँ पे आपको दिखाई देगा तुरंत, है ना। mouse पॉइंटर मैंने यहाँ पे रखा है, control button, control button press करते ही आपको mouse पॉइंटर इस तरह से एक्शन दिखाएगा दोस्तों। तो इस तरह के mouse के अलग अलग सीक्रेट कॉम्बिनेशंस जो मैंने आपके साथ शेयर किए, इसे यूज़ कीजिए अपने ऑफिस में दोस्तों।
सो, कैसा लगा दोस्तों ये mouse का कॉम्बिनेशन? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो आपको लाइक करना है, शेयर भी करना है, साथ ही में चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब तो आपने कर लिया होगा, बेल आइकॉन पे क्लिक करो और कमेंट लिख के मुझे बता दो कि भाई कैसा लगा आज का टॉपिक। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिए। और साथ ही में शॉर्ट टिप्स के लिए मैंने एक नया चैनल ओपन किया जिसका नाम है लर्न मोर शॉर्ट्स, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दी है, जहाँ पे आपको 60 सेकेंड में अमेजिंग शॉर्ट्स सीखने मिलेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आपको दिखा रहा हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जरूर learn more shorts channel check कीजिए, डिस्क्रिप्शन में दिया है, सब्सक्राइब भी कीजिए उसे। फिलहाल तो नेक्स्ट मंडे मिलते हैं शाम को पाँच बजे। अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।